Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको अलग अलग टाइप्स के motorcycles के बारे में बताऊंगा। वैसे तो motorcycles बहुत सारे टाइप्स के होते हैं, जैसे कि commuter, adventure sport, classic, cross, custom, chopper, bobber, dual sport, enduro, naked, super naked, super moto sports, super sport touring, cruiser, cafe racer, adventure और इनमें से ही जो इंडियन रोड्स पर सबसे ज्यादा दिखाई देने वाले सात टाइप्स के motorcycles है उसके बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखें, साथ ही आपके पास कौन सी bike है और वो किस टाइप की है ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड्स, पहला टाइप है Commuter bike, जिसे हम लोग स्टैंडर्ड bike भी कहते हैं और इस तरह के bike मोस्टली 100 से लेकर 180 सीसी की कैटेगरीज में आते हैं। अब इस तरह के bike को जो डिजाइन किया जाता है वो आपको डे टू डे वर्क करने के लिए किया जाता है, ताकि आप बिना माइलेज, बिना मेंटेनेंस और बिना इंजन हीटिंग की चिंता किए बिना अपना जो दिन भर का काम है वो आसानी से कर सके। बहुत ही सिंपल डिजाइन होता है। मोस्टली ये bike हल्के भी होते हैं और सस्ते भी होते हैं। ईजी गोइंग ergonomics होता है। साथ ही इस तरह के bike का जो राइडिंग पोजीशन होता है वो फेयरली अपराइट होता है, जिसके वजह से जो राइडिंग है वो बहुत ज्यादा कंफर्टेबल भी हो जाता है। जो सीट का हाइट है वो भी कम होता है, शॉर्टर टू मिडिल रेंज का होता है, ताकि किसी भी हाइट के जो राइडर है वो उनके लिए कंफर्टेबल हो जाता है। इसके साथ ही यहाँ पे semi forward set foot pegs को दिया जाता है, जिससे फुट रेस्ट भी बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हो जाता है। अगर नॉर्मल राइडर भी हो, जिन्हें एक्सपीरियंस कम भी हो, वो भी इस तरह के Commuter bike को आसानी से और बेहतर तरीके से हैंडल कर पाते हैं और स्टेबल कर पाते हैं। एग्जाम्पल्स की बात करें तो Hero Splendor plus, Honda Shine, Hero Glamour, Tvs Star City plus, Bajaj Pulsar 125, ये कुछ bikes है जो कि Commuter bikes की कैटेगरीज में आते हैं। नेक्स्ट है naked motorcycle और इस तरह के जो motorcycle है वो दिखने में बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश होते हैं और इस तरह के motorcycle का जो इंजन है वो किसी भी डिस्प्लेसमेंट का हो सकता है, कम सीसी का भी होता है और ज़्यादा सीसी का भी होता है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि विदाउट फेयरिंग ये motorcycle होते हैं, यानी कि इस तरह के motorcycle का जो इंजन है वो विजिबल होता है। साथ ही यहाँ पे स्पोर्टी राइडिंग पोजीशन होता है, क्योंकि जो सीट है और जो हैंडल बार के बीच में डिस्टेंस है वो थोड़ा ज्यादा होता है। फ्यूल टैंक इस तरह के motorcycle में मोस्टली आपको उठा हुआ ज्यादा ऊपर की तरफ दिखाई देगा। साथ ही जो रेयर मडगार्ड और जो फ्रंट का मडगार्ड है वो इस तरह के motorcycle में स्मॉल यानी कि छोटा दिया जाता है और यहाँ पे आपको कोई भी एयर का प्रोटेक्शन नहीं दिया जाता। और इस तरह का जो motorcycle है वो अपने टॉप स्पीड के लिए और हाई एक्सेलरेशन के लिए जाने जाते हैं। साथ ही यहाँ पे हैंडलिंग और स्टेबिलिटी भी बहुत ही बेहतर होता है, क्योंकि इसका एर्गोनॉमिक ही कुछ इस तरह से होता है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो naked motorcycle होते हैं वो आइडियल होते हैं शॉर्ट या फिर मीडियम ट्रिप्स के लिए, सूटेबल होते हैं मोस्टली कम्यूटिंग के लिए भी। BMW S one thousand R, Yamaha M T zero nine, K T M twelve nineteen Super Duke R, ये सारे naked motorcycles की कैटेगरी में आते हैं। फ्रेंड्स, इससे जुड़ा हुआ अगला टाइप है जो कि है स्पोर्ट्स naked motorcycle. सब कुछ ऑलमोस्ट नेकेड की तरह ही होता है, जस्ट यहाँ पे आप देखोगे कि जो लुक है वो स्लाइटली स्पोर्टी कर दिया जाता है डिजाइन वाइज, और इसीलिए हम लोग इसे स्पोर्ट्स naked motorcycles कहते हैं। BMW G three ten R या फिर K T M three ninety Duke जो है वो स्पोर्ट्स naked bikes की एग्जाम्पल्स है।
नेक्स्ट है Sports Motorcycle और इस तरह के motorcycle को speed, power, acceleration, better stability, better cornering, better handling, इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए डिजाइन और मैन्युफैक्चर किया जाता है। इस तरह के motorcycle का जो सीट हाइट है वो स्लाइटली हायर होता है, साथ ही यहाँ पे लोअर हैंडल बार्स को दिया जाता है, जिसके वजह से forward leaning riding position rider का हो जाता है। स्लाइटली बैकवर्ड यहाँ पे footpegs को दिया जाता है। मोस्टली ये इस तरह के motorcycle लाइट वेटेड मटेरियल्स के बने हुए होते हैं, जैसे कि एल्यूमिनियम, कार्बन फाइबर। इसके साथ ही यहाँ पे बेस्ट एक्सपीरियंस के लिए ये जरूरी होता है कि जो राइडर है वो अच्छा हो, वो एक्सपीरियंस राइडर हो, ताकि यहाँ पे जो स्पीड है, जो एक्सेलरेशन है, वो उसे कंट्रोल कर सके। मोस्टली यहाँ पे जो इंजन है वो कवर्ड होता है, साथ ही यहाँ पे शॉर्टर विंड स्क्रीन को भी दिया जाता है, जो कि इस तरह के motorcycle के एरोडायनेमिक्स को मैक्सिमाइज भी करता है। Tvs Apache R R three one zero, Yamaha Y Z F R one five V three, Bajaj Pulsar R S two hundred, ये कुछ Sports Motorcycles के एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है क्रूजर motorcycle. फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा पॉपुलर ये कैटेगरी है और मेनली इस तरह के motorcycle को क्रूजिंग पर्पस के लिए डिजाइन किया जाता है। इस तरह के motorcycle में जो सीट का हाइट है वो कम होता है, साथ ही सेमी फॉरवर्ड footpegs को यहाँ पे दिया जाता है। हैंडल बार क्रूजर motorcycle में आपको स्लाइटली हाई देखने को मिलते हैं। लीन्ड बैक राइडिंग पोजीशन होता है जो कि बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होता है, खास करके लॉन्ग राइड के लिए। फ्रंट एंड रियर व्हील के बीच में यहाँ पे आपको ज़्यादा डिस्टेंस देखने को मिल जाता है और इस तरह के जो motorcycle है वो किसी भी लेवल के राइडर्स हो उनके लिए आसानी होता है हैंडलिंग स्टेबिलिटी करना। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो क्रूजर motorcycle होते हैं वो बेस्ट होते हैं कम्यूटिंग करने के लिए भी या फिर लॉन्ग राइड के लिए भी। Bajaj Avenger Street 160, Bajaj Avenger Cruise 220, Jawa Perak, ये कुछ क्रूजर motorcycles के एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है एडवेंचर motorcycle और जितने भी टाइप के motorcycle होते हैं उनमें ये जो एडवेंचर motorcycle होते हैं वो ऑन रोड राइडिंग और ऑफ रोड राइडिंग दोनों के लिए सबसे ज़्यादा कैपेबल होते हैं। इस तरह के motorcycle का जो सस्पेंशन होता है वो लॉन्ग ट्रैवल होता है, साथ ही यहाँ पे हायर सीट को दिया जाता है और जो हैंडल बार है वो भी स्लाइटली हायर होता है एडवेंचर motorcycle में। चूंकि यहाँ पे सैडल हाइट ज़्यादा दिया जाता है इसलिए शॉर्ट राइडर्स को इस तरह के motorcycle को चलाने में परेशानी होती है। साथ ही यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस भी ज़्यादा दिया जाता है ताकि रफ रोड में इस तरह के जो bike का परफॉर्मेंस है वो बेहतर हो सके। यहाँ पे जो टायर और व्हील्स है वो सब कुछ बाकी के टाइप के motorcycle के मुकाबले ज़्यादा बड़ा आपको देखने को मिलेंगे। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी भी ज़्यादा होती है और मोस्टली इस तरह के motorcycle में डुअल चैनल एबीएस को दिया जाता है। यहाँ पे विंडशील्ड को भी दिया जाता है और ये जो motorcycle होते हैं एडवेंचर वाले वो ज़्यादा भारी भी होते हैं, तो कई बार इन्हें हैंडलिंग करना, स्टेबल करना नॉर्मल राइडर्स के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है। BMW three ten G S, K T M three ninety adventure, ये कुछ एडवेंचर motorcycles के एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है टूरिंग motorcycle और जैसा नाम से मालूम चल रहा है इस तरह के motorcycle को लंबे लंबे टूर करने के लिए उस पर्पज से डिजाइन और मैन्युफैक्चर किया जाता है। इस तरह के motorcycle में एवरेज सीट हाइट होता है, साथ ही यहाँ पे वाइड सीट्स यानी कि चौड़े सीट्स दिया जाता है जो कि राइडर और पिलियन दोनों के लिए कंफर्टेबल होते हैं।
Upright neutral riding position होता है इस तरह के motorcycle में। मिड रेंज हैंडल बार होता है। टूरिंग motorcycle में ज़्यादातर ज़्यादा सीसी के इंजन का यूज किया जाता है। आइडियल होते हैं इस तरह के motorcycle इंटरमीडिएट या फिर एडवांस्ड राइडर्स के लिए, क्योंकि इस तरह के motorcycle का जो वेट है, जो साइज है, वो बहुत बड़ा होता है, वेट भी ज़्यादा होता है। यूजुअली यहाँ पे आप देखोगे कि लगेज कैरियर को इंस्टॉल करके दिया जाता है bike के साथ ही साथ ही यहाँ पे कवर्ड इंजन भी होता है। फुल एयर प्रोटेक्शन दिया जाता है with large and often adjustable windscreen. Indian Roadmaster touring motorcycle का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है classic motorcycle, और जैसा कि नाम से ही मालूम चल रहा है, इस तरह का motorcycle अपने classic लुक के लिए जाने जाते हैं। आज भी यहाँ पर आपको सेवेंटीज एट्टीज का टच देखने को मिल जाता है, लेकिन फिर भी इस तरह का motorcycle में आज के टाइम पे जितने भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है उन्हें भी दिया जाता है। इस तरह का motorcycle का जो इंजन है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, यहाँ पे स्पीड एक्सेलरेशन भी बेहतर देखने को मिलता है। साथ ही इस तरह के motorcycle का जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा बेहतर होता है। मोस्टली यहाँ पे मेटल बॉडी को ही दिया जाता है और जो एग्जॉस्ट है वो ज़्यादातर classic जो motorcycle होते हैं वहां पे लाउड ही होते हैं। खास करके हाईवे राइडिंग के लिए इस तरह का motorcycle जो है वो बहुत ही बेहतर होते हैं। जो सीटिंग पोजीशन है, जो राइडर का पोजीशन है, वो बहुत ज्यादा कंफर्टेबल भी होता है। बेस्ट एग्जांपल है Royal Enfield classic 350। तो फ्रेंड्स ये थे इंडियन रोड्स पे मोस्टली दिखाई देने वाले सेवन टाइप्स के motorcycle. वैसे आप अगर बाकी के टाइप्स के motorcycle के बारे में जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आपके पास कौन से टाइप का motorcycle है ये भी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.